सब ही खबरों से जुड़ी किसे भी छोटी या बड़ी अपडेट को पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल खबरी चौखट को और किसे भी नोटिफेकीशन को पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि हम रखते हैं चप्पे चप्पे पर नज़र हमने कई बार सापो को भगवान शिव के शिवलिंग की रक्षा करते हुए देखा हैं ऐसे में एक और मामला हाली में सामने आया जिया मंदिर में शिवलिंग बनाने के लिए खुदाई हो रही थी कि तभी अचानक दो जिन्दा नागों को देख खुदाई करने वालों के हो खुदी होई थी खुदाई में इस्ट इंडिया कंपनी के 1616 इस्वी के सिक्के भी निकले ये हैरतंगेज घटना पंजाब के लुधियाना में सामने आई है लुधियाना के गुर्पाल नगर में प्राचीन शिवमहिमा मंदिर में शिवलिंग स्थापित करने के लिए की ज नागों का जोड़ा एक शंक और कई पुराने सिक्के मिलने का मामला सामनी आ गया है बताया जा रहा है कि शिवलिंग बनाने के लिए खुदाई की जा रही हृति धीरे धीरे जमीन के मिट्टी बाहर निकली जा रही थी तब खुदाई करनेवाले चौकए खुदाई करने बालों की नजर नागों पर पड़ी जोकि बिहोशी की हालत में थे, उन्होंने उस समय तुरण खुदाई को रुकवाया और नागों को बाहर निकाला, नागों को बाहर निकालने पर फिर और खुदाई की गई, और उसमें से 5 शिर्वले और शंक, माला और 16.211 के सिक्खे भ पुछ और भी पुराने थे। जैसे ही ये सारा माजरा लोगों को पता चला, वहाँ इन सब को देखने के लिए लोग आने लगे। लोग अपने अपने तरीके से शुरधा प्रकट कर रहे थे। मंदिर प्रबंधक हरविंदर सिंग की माने तो ये खुदाई की जा रही थी कि अचाना उन्हें नाग दिखाई पड़ गए। इन नागों को देखकर वो हैरत में पड़ गए। इसके बाद उन्होंने खुदाई कर दोनों नागों का जोड़ा निकाला जिसको मंदिर में करशन के लिए आ रहे हैं फिलाल खुदाई को रूख दिया गया है। खबरी चोखट न्यूजरूम से सुर्जीत की रिपोर्ट